आज मैं आप लोगों के साथ मेरा जो लूज पाउडर एंड कॉम्पैक्ट कलेक्शन है वो शेयर करने वाली हूँ यह वीडियो में इसलिए करनी हूँ जो जादा मेकप नहीं करती है स्कूल गोईंग है कॉलेज गोईंग है जो सिफ कॉम्पैक्ट लगा के घर के भार जाती है या कॉलेज जाती है स्कूल जाती है तो उनके लिए यह वीडियो काफी हेल्फूल होने वाला है और आपस बहुत सारे कॉम्पैक्ट्स थे लूस कारे में छोटा छोटा यूनो डीटेल्स देना चाहती थी आपको यह वीडियो में एक अच्छा कॉम्पैक्ट मिल जाएगा सो अभी बिना टाइम एस करें सबसे पहले मैं अपना फेवरिट कॉम्पैक्ट के साथ स्टार्ट करना चाहूंगी विच इस अपने बेस को सेट क लाक है अच्छी खासी है उजह यह बहुत जादा अच्छा लगता था इसमें है मेरा शेड मार्बल और यह 120 रुपीज का है यह मैं बोल रही हूं कि अच्छा लगता था यह अब एलेटीन को कॉम्पैक्ट नहीं मिलता है वरना मैं डेफिनेटली रीपर्चेस करती करती कर बाउंब भरके रख लेती हुआ उसका उजह इतना पसंद है वैसे तो यह ओल कंट्रोल इंग वागे रहे इतना कुछ करता नहीं बड़िया आपको फेस को थोड़ा सा ब्राइट करता है अपको फेस काफी अच्छा लगता इसके बाद रही लाइक दिस कॉम्पैक्ट नेक फेस अच्छा मैट हो जाता है जादा तो नहीं तीन चार घंटे तक ही रहता है मैट लेकिन फिर भी बहुत बड़ी बाते क्योंकि यह कॉम्पैक्ट बहुत ही ससता है यहां पर तो इसकी प्राइज लिखी हुई है नहीं लेकिन अभी इसकी प्राइज बढ़ गई ऑगई ह बहुत ही handy-tandy है पैकेजिंग में ठीक ठाक है यह मुझे बहुत अच्छा लगता है लेकिन इसका अपना कुई इतना कुछ coverage है नहीं तो अगर आप सोच रहे हो कि आप अगर आप BB cream foundation नहीं लगाते हो अगर आपको थोड़ा सा coverage चाहिए तो आप इसे ना ही ले तो ही ठीक है क्योंकि इसका अपना खुद का कुछ इतना coverage है नहीं बट अगर आपको यह face को लेक मेकप को set करने के लिए चाहिए oil control के लिए चाहिए so this is really great next day मैं बस street wear को compact यह मैंने लिया था packaging के लिए मुझे बहुत अच्छा लगता है मैंने यह बहुत टाइम पहले लिया था but still मैं इसे कुछ ज्यादा यूज नहीं कर पाई हूँ यह बहुत ज्यादा powder है आप देख सकते हो बहुत ज्यादा powder है मैं जैसे इसमें brush dip करती हूँ इदर उदर इदर उदर पूरा पाउडर फैल जाता है तो इसलिए मैं इसे brush के साथ तो avoid करती है इसका जो sponge है वो भी इतनी अच्छी quality का है नहीं और यह बहुत ज्यादा powder है तो मुझे इतना अच्छा नहीं लगता है ब तो पूरे कपड़ों पे आपको compact ही compact हो जाएगा तो अगर आपको powdery compacts नहीं पसंदे तो don't just go for this and also यह as such oil controlling वगेरे में भी कुछ इतना करता है नहीं तो it is a decent and okish compact and शायद street wear का भी यह compact बंद हो चुका है I don't know यह 175 का था next compact है यह भी आप में से काफी लोगा ने use कर लिया होगा यह है लैक में का absolute perfect radiance compact and सारे shades तो मैं description box में दे दूंगी इसमें SPF 23 ओ बाइदवे इसमें SPF थां कितना वो मुझे नहीं पता मैं mention कर दूंगी लेकिन तो यह दो ही compact है अब तक जो मैंने बता है जिसमें SPF था यह व इसी तोड़ू-फोड़ू हूँ तो तूट जाता है यह compact and यह compact daily wear के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि SPF बटग्राफ function वगेरे में जा रहे हो आपको यह दोनों compact से थोड़ा धूर ही रहना पड़ेगा यह मुझे daily wear के लिए ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि इस mattify भी हो जाता है थोड़ा सा लेकिन dry skin वालों के लिए अच्छा है क्योंकि आपके face को dry out नहीं करता है जो लूस पाउडर है मैं पर सिर्फ दो यह तो मैं वह last में बताऊंगी सबसे नेक्स जो compact है वह इतना you know brand brand तो है नहीं यह prefix का लेक इंसलाइट का VOV इंसलाइट का यह यह compact है इसमें भी SPF 24 आता है बट गाइस इस compact is so amazing मुझे अभी यह मिल नहीं रहा है मेरा टूट गया है मतलब packaging टूट गई है एंड यह pan भी भारा गया है तो देखिए मैंने pan को hit कर दिया है मैं इसे अब ज्यादा यूज नहीं कर रही हूँ क्योंकि टूट चुका है एड इसकी puff quality इतनी amazing है सुपर्ब है यह compact की price तो मुझे याद नहीं है बटी 160 का था I guess पहले ही flip card पे मिलता था अब मैंने देखा तो अब मैं देख नहीं पार हूँ यह compact इतना अच्छा है daily wear के लिए ब्रैंड नहीं है मैं कहूंगी कि brand नहीं है लेकिन फिर भी यह compact इतना अच अच्छा coverage देता है plus SPF है मैं आपको जितने भी compact अभी तक बता है ना यह compact coverage सबसे अच्छा है एंड उसके बाद L18 वाला आता है का coverage बहुत अच्छा है यह आपके face को set करने के लिए एकदम अच्छा है यह आपके face को filter effect kind of दे देता है I don't know कैसे बट अच्छा है next है यह lacmica compact अब आप सब बोर नहीं हो गए क्या यह compact देख देखके maroon वाला मैं तो हो गई हूँ but still मुझे यह compact बहुत अच्छा लगता है इसलिए क्या कर सकते है I really like this compact and मैं इसे बार बार लेती रहती हूँ तो I've hit the paint थोड़ा है बस मैं खतम कर दूँगी यह compact यह मुझे अच्छा लगता है और daily wear के लिए या फिर फेस को set करना हो टाइम नहीं यह घाए गाई मैं मैं just अपने brush को swirl कर देती हूँ and I am good to go तो यह compact message कुछ special तो है नहीं like SPF or mattifying effect but then normal skin के लिए जिने SPF अगेरे नहीं चाहिए they can definitely go for this and इसमें भी थोड़ा आपको coverage मिल जाता है next है यह faces का compact मेरा जो सबसे favorite compact है L18 के बाद हो मैंने last के लिए बच्चा के रखा है तो यह है faces का compact इसमें आपको बहुत quantity मिल जाती है यह 175 ता है and इसमें आपको 20 gram of the quantity मिल जाती बागी compact में आपको 7 gram 8 gram 9 gram ऐसे quantity मिल जाती है बट इसमें आपको 20 gram मिल जाता है and इसकी packaging मुझे अच्छी नहीं लगती है क्योंकि आपको ऐसे खीचना पड़ता है and यह कुछ ऐसे अलग हो जाता है तो traveling के लिए यह बिलकुल अच्छा नहीं बिलकुल मतलब आप एक हाथ में mirror पकड़ोगे इसमें mirror आता है आप एक हाथ में compact पकड़ोगे तो आप compact लगाओगे कैसे कैसे आपको बहुती समाल के ऐसे रखना पड़ेगा then लगाना पड़ेगा maybe अगर यह joint होता तो इसकी packaging काफी अच्छी होती इसलिए मैं इसे जादा use कर भी नहीं पाई हूँ and इसकी quantity भी अच्छी है इसका puff भी अच्छी quality का आता है लेकिन यह बहुत जादा powder ही है like बहुत तो यह एक दब finely milt powder नहीं है and बहुत जादा powder ही कर देता है face को and at a certain time में आपको केकी केकी सा लगना start हो जाएगा अगर आप जादा apply कर देते हो तो अब मैं यह जल्दी को वीडियो को जल्दी से wind up कर लूगी पिकोज आनु वीडियो थोड़ा लॉंग होता जा रहा है next है यह blue heaven का आर्टिस्टो compact आगे से सबसे चीफ है 105 रूपीस का है only and इसकी packaging बड़ी खूब है आप यहां पे दबाते होना तो आपका यह product खुल जाता तो it's nice इसमें बहुत ही छूटू सा mirror आता है इतनी अच्छी quality नहीं है puff quality मुझे काफी अच्छी लगते है आप अच्छे प्रोड़क को pack कर सकते हो and यह है हमारा actual product इसमें भी 8 gram सो मिल जाता है आपको यह powder अगर आप से खुद लगाते हो like बिना foundation के उपर concealer वीवी क्लीम के अगर लगाते हो ना यह foundation तो यह foundation बोली में वाव यह compound जो है वह काफी cake ही हो जाता है जो मुझे बिलको अच्छा नहीं लगता है लेकिन अगर आप कुछ नहीं लगाते हो direct skin पर यह लगाते हो then it's okay अगर आप इसे foundation अगरे के साथ लगाते हो तो यह अपके foundation को अपके face को cake cake ही बना देता है तो मुझे इतना अच्छा नहीं लगता है इसका coverage अच्छा है ज्यादा powder ही भी नहीं है बदेन थोड़ा सा cake ही बना देता है face को so अगर आप सिर्फ यह यूज करना चाहते हो then you can go for it but you understand right अभी नेक्स जो है यह color essence को compact जो पूरा खतम कर चुकी हूँ मैं य I don't think so मैं इसे repurchase करूँगी अब but then I really like इसकी packaging भी तूट फूट गई है इसमें एक पफ आता था इसकी packaging भी convenient नहीं थी क्या आपको ऐसे देखना पड़ता था product लेना पड़ता था तो all in all यह compact ठीक ठाक है high definition HD compact है तो अगर आप फोटोग्राफीज वगेरे के लिए जा रहे हो as I told SPF वाला flashback देता है फोटोग्राफीज के लिए यह compact बहुत अच्छा है affordable है and daily wear वगेरे के लिए बहुत अच्छा है इसमें भी थोड़ा अच्छा coverage है तो आप यह try कर सकते ह लेस्ट रहे है वह affordable range में मेरा सबसे favorite compact है वो है रिमेल का stay matte compact इसमें भी आपको 14 gram product मिल जाता है मैं इसका बहुत यूज़ कर चुकी हूँ यह compact बहुत जादा बहुत जादा mattifying है dry skin वालों को यह लेनी की बिल्कुल भी जर्वत नहीं है मैं अभी तोड़ देती थी यह compact लेकिन oily skin के लिए यह जादू है मैं जसी से apply करती हूँ वो भी थोड़ा सा बहुत नहीं जस्ट कर लिया और यह मेरे face को पूरा matte finish दे देता है it is amazing जादा देर तक तो नहीं बढ़ चार गंदे तक तो कम से कम मेरा face matte रहता है उसके पाद में थोड़ा touch up कर लूँ I'm good to go तो oily skin के लिए यह best compact है I love this इसमें मेरा shade है 04 यह मिलना थोड़ा मुश्किल है naika पे 250 रुपीज का है थोड़ा मुश्किल है अगर आप ध्यान रखोगे ना तो जब यह stock में आता है ना फटक से order कर लेना और नेक्स्ट है थोड़ा सा जादा महेंगा compact और यह है यह color bar का compact color bar timeless filling and lifting compact इन सबका तो मतलब मैं समझी नहीं इसमें मेरा shade है 02 soft open इसकी packaging जबर दसते है बहुत जबर दसते है अफ्कॉस मतलब भी 800 रुपे ले रहे packaging भी ना दे तो क्या फिर आप इसे open कर सकते हों यह color bar color bar लिखा है इसके जो बाकी है silver silver दिख रहा है यह mirror effect है आप देख सकते हो तो आप इसमें भी आपका face देख सकते हो इतने बुरे नहीं दीखोगे बट स्टिल जब आप इसे ऐसे उपर lift करते हो तो आपको यहाँ पे mirror मिल जाता है the mirror is so good so good like ऐसा mirror नहीं लगा है यहाँ पर मैं कहूंगी यही जो silver plate है ना silver मुझे समझाते ही नहीं आ रहा है बट यह silvery silvery है यह mirror नहीं है यह बहुत अच्छे से आप आपका face देख सकते हो एक अच्छा सा puff आता है जो मैंने यूजी नहीं किया है मैं यह यूजी नहीं करते बिकाज यहाँ पर यहाँ आपको ऐसे पोर्स वाव खड़े खड़े दिख रहे है तो अगर आपका puff गीला है तो इसमें अच्छे से dry हो जाएगा इसलिए space दी हुए है I think so यह मेरा दिमाग था and यह आपको आपका product मिल जाता है यह बहुत जादा expensive है and I think 800 rupees में packaging छोड़के मुझे कुछ भी ऐसी जीज नहीं लगी जो I could say wow यापके skin पर बहुत ही एकदम थोड़ू फोड़ू फाड़ू ऐसे कुछ भी work नहीं करता है simple सा normal सा basic सा ही compact है जिसके लिए आप 800 rupees पे कर रहे हो तो मुझे नहीं लगता है यह इतना worth the price है अब मैं आपको अपने 2 loose powders बता पहला तो आपने gas curry लिया होगा लैक में का rose powder मेरा बहुत गंदा है इसकी packaging बिल्कुल अच्छी नहीं जब मैं इसे open करती हूँ अब मैं नहीं करूँगी तो पूरी जगा powder powder हो जाता है मैं इसे hardly इसी वज़े से use कर भाई हूँ किके मैं खोलती हूँ पूरा powder हो जाता है product त होता ही है और बता नहीं क्या-क्या इसलिए मैं इसे जादा यूज नहीं करती हूँ इसमें आपको 40 grams product मिल जाता है तो एक बार ले लोगे ना फिर तो बस बदलब आपको बहुत ही नहीं चलेगा इसमें SPF भी आता है थोड़ा सा pink tint है इसमें बट आपके face पे इतना ये pink tint इतना सोचो मत कि आपका yellow undertone है तो आप ये pink powder कैसे यूज कर सोक्तों ये आपके face पे बहुत अच्छा वग करता है और ये daily wear के लिए काफी अच्छा है अगर आप कुछ जादा affordable option डूंद रहो बिकाज दिस इस पॉर लेक 150 रूपीर और 40 grams तो 6 में आपका ये powder चल जाएगा अगर आप रोज लगाते हो वेराज अगर आप इसे foundation वागे रेकरने सेट करने के लिए यूज करते हो as a loose powder baking baking के लिए तो ये बिल्कुल अच्छा work नहीं करता है ये मेरे foundation पे ऐसे cling हो जाता है I don't know क्यू मतलब मैंने baking भी ट्राय किया है set करना ट्राय किया है बट ये foundation पे चिपक सा जाता है इतने अच्छे से blend अगरे नहीं होता है foundation के उपर तो इसलिए मैंने ये फिर यूज करना छोड़ दिया नेक्स ये ADS का बनाना luxury powder है this is oh my god this is my favorite ये इतना अच्छा है trust me जो मैं इसे apply करते हूं मेरी face एक्दम filtered finish हो जाता है मेरे pores पूरे चले जाते है आज स मुझे इतने pore issues है नहीं बट मेरी स्कीन एक्दम plain लगती plain matte flat तो ये baking के लिए आपके face को set करने के लिए especially जब आप beauty brand के साथ यूज करते हो तो ये बहुत अच्छा है तो यही था मेरा collection I know ये video थोड़ा से long हो गया होगा अब तक अगर आप मुझे सुनते आए हो तो आपक को जादा बोर नहीं करूंगी एंड अभी हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में ते दें टेक केरें बाबाए